हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel Puzzlemania With Ankur में। जैसा कि बहुत सारे स्टूडेंट्स का फोकस SBI clerk के प्री एग्ज़ाम पर है, लेकिन काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं जो इंतज़ार कर रहे हैं कि SBI clerk pre exam dates के रिगार्डिंग कोई ना कोई नोटिस देखने को मिल जाए या फिर एडमिट कार्ड देखने को मिल जाए। तो दोस्तों, एक गुड न्यूज़ है जो काफ़ी सुनने में आ रहा है और जो इन्फॉर्मेशन लग रही है कि SBI clerk pre का जो एडमिट कार्ड है वो 20 जून के बाद किसी भी दिन आपका रिलीज़ हो जाएगा, या फिर 20 जून के पहले पहले जो प्री एग्ज़ाम डेट्स है उसके रिगार्डिंग कोई ना कोई नोटिस भी देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों, अगर 20 जून के बाद आपका जो एडमिट कार्ड है वो रिलीज़ होता है तो जो SBI clerk pre exam है वो जुलाई के स्टार्टिंग में आपका कंडक्ट हो जाएगा और कहीं ना कहीं अब पॉसिबिलिटी बनती भी है। सिचुएशन देखा जाए तो नॉर्मल होती जा रही है और ibps rrb का भी नोटिफिकेशन आ गया है और अगस्त से देखा जाए तो आरआरबी पीओ क्लर्क के प्री मेंस होंगे, फिर sbi po के प्री मेंस होंगे, फिर ibps po clerk के प्री मेंस होंगे। अगस्त से लेके नवंबर दिसंबर तक आपके ये एग्ज़ाम होने वाले हैं। तो आपका जो SBI clerk pre exam है वो आपका जुलाई में ही कंडक्ट होने के सबसे ज़्यादा चांस हैं। तो दोस्तों, अब किसी भी दिन एसबीआई की तरफ से कुछ ना कुछ सरप्राइज़ आपको देखने को मिलने वाला है। अब वो समय नहीं है कि आप इंतज़ार कर रहे हैं कि एडमिट कार्ड आ जाए उसके बाद हम तैयारी करेंगे, क्योंकि आपको पता है, पहले भी आपको देखने को मिला है कि एसबीआई का जब भी एडमिट कार्ड आया है उसके मात्र आठ या दस दिन बाद आपका एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ है। इसलिए आप ना तो एडमिट कार्ड का वेट कीजिए, ना ही आप किसी नोटिस का। बहुत से बहुत आपके पास पंद्रह या बीस दिन बचे हैं, आपका एग्ज़ाम बिल्कुल करीब है, इसलिए आप सिर्फ तैयारी पर फोकस कीजिए, क्योंकि आपको पता है कंपटीशन ज़्यादा है और आपको तैयारी कितनी करनी है। प्री प्लस मेंस दोनों की तैयारी आपको साथ में करनी है और आप मेहनत करोगे हंड्रेड परसेंट सफलता आपको बहुत जल्द मिलेगी। बाकी मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए धन्यवाद।